Ajay Devgn आने वाली film औरों में कहाँ दम था, इसकी प्रमोशन कर रहे हैं। लेकिन इसी बीच Ajay Devgn ने अपनी पिछली Flop maidaan के बारे में भी बात की। आपको बता दें कि maidaan का बज़ बहुत था, बहुत बड़े लेवल पर यह film बन रही थी। ये तक खबरें थी कि बाहर से आर्टिस्ट आकर इस film का हिस्सा बन रहे हैं और इस film के लिए एक भव्य सेट भी बनाया गया है। लेकिन ये भी सच है कि इतना कुछ होने के बावजूद ये film बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई। अब maidaan के Flop होने पर Ajay Devgn ने चुप्पी तोड़ी है और Ajay Devgn ने जो कुछ कहा है उससे ये साफ जाहिर होता है कि maidaan के Flop होने में Ajay Devgn की गलती नहीं बल्कि प्रोड्यूसर बोनी कपूर की गलती है। उनकी पुरानी आदत के पीछे ये film खराब हुई है। जैसे बोनी कपूर ने पुरानी फिल्में डिलेड रिलीज की है, maidaan film भी उसी वजह से Flop हुई है। Ajay Devgn ने एक लेटेस्ट interview में खुलासा किया है कि कैसे बोनी कपूर जो है वो अपनी हर फिल्मों को पाँच साल लेकर चलते हैं। बात करें film maidaan की तो ये film 2019 में अनाउंस हो गई थी, उसके बाद कोविड आया, इस film ने तूफान भी देखा। 2022 में ये film कंप्लीट हो गई थी और 2022 के एंड में ये film रिलीज होने वाली थी, लेकिन बोनी कपूर ने एक बार फिर से इस film की रिलीज को टालकर 2023 पर शिफ्ट कर दिया। 2023 में भी ये film रिलीज नहीं हो पाई। फाइनली ये film 2024 अप्रैल के महीने में रिलीज हुई, यानी कि बाकी फिल्मों की तरह ये film भी पाँच साल तक पड़ी रही और उसके बाद रिलीज हुई। इसी कारण ये film सुपर Flop हुई है। आपको बता दें कि Ajay Devgn ने इस बात का खुलासा उस वक्त किया जब तबू बता रही थी कि उन्होंने प्रेम film साइन की थी ईयर 87-88 में। ये film बोनी कपूर प्रोड्यूस कर रहे थे, संजय कपूर इस film का हिस्सा थे, लेकिन ये film इतनी डिलेड हुई कि 88 में साइन की हुई ये film 95 में रिलीज हुई और तब Ajay Devgn ने कहा कि बोनी कपूर है ही वो प्रोड्यूसर जो हर film को पाँच साल लेकर चलते रहते हैं।